हलो गाईस कैसे हैं आप सब आईए आप सभी का अपने यूटूब चैनल विद्यामाण में स्वाबते आज हम कशादस की प्रशनावली 4.3 का कोशन नमबर 10 और 11 को करने वाले हैं गंटा समय कम लेती है ब्रेकट मद्या मद्ये के स्टेशनों पर फैरने का समय ध्यान में नहीं लिया जाए ब्रेकट की लोग और कहा यदी एक्सप्रेस रेल गाड़ी की ओसत चाल सवारी गाड़ी की ओसत चाल से चाल से 11 किलोमेटर परती घंटा अधिक हो तो दोनों रेल गाड़ी की ओसत चाल ज्याद कीजिए पहले ये कोशन को सॉल्व करते हैं सबसे पहले लिखेंगे कोशन नमबर 10 और लिखेंगे सॉल्व तो इस कोशन में पहले माननेगे लिखेंगे माना सवारी गाड़ी की ओसत चाल बराबर X किलोमेटर परती घंटा है और इसमें दिया था कि एकस्प्रेस रेल गाड़ी की चाल जो सवारी गाड़ी 11 किलोमेटर परती घंटा अधिक हो तो हम क्या कर लेंगे लिख लेंगे एकस प्रेस गाड़ी की और सच चाल देगी हमारी x प्लस ग्यार क्योंकि 11 गंटे अधिक बताईती तो यह देगी x प्लस ग्यार ब्रेक्ट में लिख लेंगे km परती गंटा अब कुल दूरी दिया मा दूरी बरावर हमारी 132 किलोमेटर तो हम इसका समय निकाल लेंगे पहला तो समय बरावर होता कुल दूरी बटे 4 सवारी गाड़ी का समय निकाल लेंगे और एक्सप्रेस गाड़ी का समय निकाल लेंगे तो हम लिखेंगे सवारी गाड़ी द्वारा लिया गया समय हैं हमने मानले T1 और बरावर कितना होगा कुल दूरी हमारी 132 बटे चाल कितनी ती सवारी गाड़ी कि X किलोमेटर तो यहाई हमारे 132 बटे X घंटे इसी प्रिकार हम एक्सप्रेस गाड़ी कि निकाल लेंगे तो लिखेंगे एक्सप्रेस गाड़ी द्वारा लिया गया समय आनलेंगे T2 और दूरी तो यह हैं से हैं 132 इतनी है X प्लस 11 यह जगा हमारे घंटे यानि कि 132 बटे X प्लस 11 गंटे अब हम प्रिशन के अनुसार करेंगे तो लिखेंगे प्रिशन अनुसार 132 X माइनार 132 बटे X प्लस 11 और बराबर एक घंटा यह हमने इसलिए लिखा क्योंकि पहली चाल थी और दूरी चाल को बढ़ा जया तो एक घंटा का हम ले रही थी तो इसलिए हमने इहाँ पर माइनस किया अब क्या करेंगे हम इन दोनों का एल्सियम लेंगे तो यहाँ जागा X X प्लस 11 अब X से पूरा को भार देंगे तो X कड़ जागा बचेगा हमारा X प्लस 11 और गुणा में दिखे लेंगे 132 तो 132 X प्लस 11 माइनस यह वाला अब इस सब पूरा को भार देंगे तो X प्लस 11 कड़ जागा और हमारा बचेगा X X की गुणा 132 से करेंगे तो यहाँ जागा हमारा 132 X बराबर 1 अब हम इसकी मुल्टिप्लाइ कर लेंगे अंदर तो 132 की X से करेंगे तो आजगा 132 X प्लस 132 की 11 से गुणा करेंगे जागा 142 में माइनस 32 132 X एजिस्ट्रेव और बटे यहाँ पर इसकी भी गुणा कर लेंगे X की X से करेंगे तो X से करेंगे तो X से करेंगे तो लिखेंगे 11 X और यह बराबर में इस चल लेता अब हम यहाँ पर देखेंगे कि कुछ पद हमारे कड़ रहे यहाँ 132 X प्लस का और यहाँ 132 X माइनस का तो यहाँ पर असमा कड़ जाएंगे तो हमारा बचेगा 14 52 बटे X स्क्वाइर पिलस 11 X और बराबर 1 अब हम इसकी क्रॉस मेंटिप्लाई कर लेंगे इसका बटेवन मान का तो यहाँ पर लिखेंगे इसकी इस्त करेंगे तो X स्क्वाइर पिलस 11 X और बराबर में 14 52 अब हम यहाँ पर कर लेते तो हमारा आगया x square plus 11x और यहाँ पर इधर यह plus का चौद बावन तो इधर लिया आँगे माइनस का हो जागा तो यहाँ चौद बावन बरावर 0 अब इसके 1452 के हम ऐसे टुकड़े करने कि घटाने पर हमारा 11 आना चाहिए और गुणा करने पर 1452 आना चाहिए तो हम क्या करेंगे कि 44 की गुणा अगर मैं 33 तो करता हूँ तो हमारा आता 1452 अगर मैं 44 मसब 33 घटाता हूँ तो हमारा आग 11 यानि कि हम इसकी जाने लिख सकते 11 की 44 माइनस 33 तो लिखेंगे x स्कौर पिलाज 44 माइनस 33 x यहाँ गुणा में रख लेंगे माइनस 1452 बरावर 0 अब हम इसकी गुणा कर लेंगे यहाँ जागा x स्कौर पिलाज 44 x माइनस के 33 x की गुणा करेंगे तो 33 x माइनस 1452 बरावर 0 अब यहाँ पर हमारे दो जोगे पेयर बनेगे इसमें सो कॉमन दिल लेंगे तो इसमें सो कॉमन बनेगा x x स्कौर पिलाज बावर देंगे तो x बचेगा हमारा यह पिलस का यह पिलस तो जागा पिलस 144 x को भाग देंगे तो हमारा बच्चा बावर 44 माइनस अब अब यहाँ पर कॉमन बनाएंगे तो यहाँ देखेंगे की इसमें 33 x सो और यहाँ 1400 बावर देंगे तो यहाँ माइनस के 33 कॉमन दिल लेंगे और अब माइनस 33 सो इसमें भाग देंगे तो यहाँ पर x बचेगा यह minus minus अजाओ हमारा प्लास आप 33 तो 1422 भाग देंगे तो हमारा 44 बार जाएगा और बराबर 0 अब x plus 44 इधर भी आया और x plus 44 इसम भी तो इन दो नवसा हम common देल लेंगे x plus 44 यहाँ हमारा common बन दे हा तो यहाँ बचेगा इस सब भाग देंगे तो x बचेगा अब माइना इस तो इसे भाग देंगे तो 33 बचेगा बराबर 0 अब हम यहां से x की value निकाल लेंगे तो इसके बराबर 0 रखेंगे इसके बराबर 0 तो x प्लस 44 बराबर 0 और x माइनस 33 बराबर 0 तो यहां से x की value निकाल लेंगे तो x बराबर आगे हमारा माइनस के 44 क्योंकि यहां देर प्लस का ते जले जाएंगे माइनस का उप जागा और X बराबर आगे 0 से जले जाएंगे तो प्लस के 33 तो X बराबर माइनस 44 को हम छोड़ देंगे क्योंकि कोई भी चाल माइनस में नहीं होती लिख देंगे छोड़ने पर तो X बरावर हम लेल लेंगे 33 तो लिखेंगे अते हैं तो हमने लिखा अते हैं सवारी गाड़ी की उसक चाल बरावर होगी 33 किलोमेटर परती गंटा क्योंकि हमने यहाँ पर X की वेल्व थेंटिस मानने 47 को छोड़ दे क्योंकि यह माइनस कता और लिखा और एक्सप्रेश गाड़ी की उसक चाल 33 प्लस 11 अब आप सोतरोंगे 11 काहाँ साया तो हमने एक्सप्रेश गाड़ी की चाल मानने किती X प्लस 11 तो X की जागा हमने 23 रखा और 11 तो हैता यह जगा एक चवाली तो यह आग्या हमारा एक्सप्रेश गाड़ी की 44 किलोमेटर पड़ती गंटा तो यही इसका आनसर हो गया कोशन नमबर 11 दो वर्गों के छेत्रफलों का योग 480 मिटर स्क्वेर है यदि उनके परिमाफों का आंतर 24 मिटर हो दो दोनों वर्गों की भुजा याद कीजिए चलिए कोशन को सॉल्व करते हैं सबसे पहले लिखेंगे कोशन नमबर 11 और लिखेंगे सॉल्व इस कोशन में दो वर्ग दिये हैं तो पहले हम मान लेगे माना बड़े वर्गी की भुजा बड़े वर्ग की भुजा बराबर X मिटर और छोटे वर्ग की भुजा बराबर Y मिटर अब हम यहां से प्रस्णानुशार करेंगे लिखेंगे प्रस्णानुशार तो इस कोशन में कहा था कि दो वर्गों के छेत्र फोलों का योग 468 तो हम पहले वर्ग का निकाल लेंगे तो यानि कि वर्ग का छेत्रपल लोगता भुजा की गाल दो तो पहले हम बड़े वाले वर्ग का निकाल लेंगे तो भुजा की गाल दो फिलस वाई स्क्वेर यानि कि दूसरे छोटे वर्ग का छेत्रपल पराबर होगा दोन्ना का अंतर तो परिमाथ जो थे X खोता बर्त का परिमाथ होता हमारा 4 गुणा भुजा तो 4 X भुजा मारी X हो अर अंतर माइनार दूसरा तो 4 गुणा भुजा भुजा Y थी बरावर देख्का हमा 24 मिटर अब यहां से हम 4 कोमन गिद लेंगे चार को मन लिया तो यह बच्छा माइनस एक्स माइनस वाई बराबर 24 अब चार से कार देंगे चार चंग 24 तो एक्स माइनस वाई बराबर आ जा हमारा 6 अब यहां से हम एक्स की वैल्यू निकाल लेंगे तो एक्स बराबर आ जागा 6 प्लस वाई यहां से Y इधार टे जाएंगे तो पिलस का होत जवा और X का मान समी करण एक में रख देंगे तो लिखेंगे समी करण एक में X बराबर 6 पिलस Y रखने पर समी करण हमारी X की देंगा हम रखेंगे 6 पिलस Y इसका स्क्वेर हो रहेंगे क्योंकि यह आप xмianyा है डाया लिखता पिलस y का इसक्वाइर बराबर 468 अब हम इसका a फ्लस b का होल स्क्वार खुल लेंगे तो लिखेंगे A का स्क्क्वयर यानिकी 6 की घार दो फिलत B की घार दो यानि Y की घार दो फिलस 2 A एका मान 6 गुणा B का मान Y फिलस ये Y स्क्वयर Haac रखेंगे और बराबर 468 अब हान इसका वर्ण करेंगे छेगा 6 का वर 36 पिलस y square ऐसी पिलस इन दोने गुणा कर लेंगे 6 दोनी 12 y plus y square बराबर 468 अब एक y ये रिया एक के दोने पिलस की तो हमारी दोत्य की 2 y square पिलस 12 y और ये पिलस के 36 हमने यहां पर रख दिये इसो 468 को इधर दिया ये तो माइनस का उस देगा 408 बराबर बचा 0 अब हम यहां पर कर लिकते हैं तो हमारा ये आए जा था 2 y square पिलस 12 y plus 36 माइनस 468 अब हम इसमें 36 माशा 468 घटा लेंगे तो 2 y square पिलस 12 y ये 36 पिलस के और माइनस के 468 माइनस के बढ़े हैं तो माइनस के बचेंगे तो घटांगे 8 अमसे 6 जांगे हमारे 2 बचे 6 अमसे 3 गए 3 बचे 4 ऐसी यानिके हमारा बचे माइनस के 432 बराबर 0 यहां से हम 2 common बंदिया हमारा समा 2 common दिल लेंगे तो ये बचेगा हमारा y square पिलस 200 स भाग देंगे 2 च्शंग 126 माइनस अब इससे देंगे 432 को 2 स भाग तो 2 दूनी 4 2 इकना 2 2 च्शंग 12 यानिके 216 बराबर 0 अब इस दो को 0 के भाग में पहुचा देंगे तो यह जगा y square पिलस 6y माइनस के 216 और जब यह उदर भाग में जागा तो हो जगा 0 इसके factor करेंगे तो 216 के ऐसा कर प्रेक्टर करने है कि गुणा करने पर 216 आना चाहिए और घटाने पर 6 तो हम करेंगे 18 की गुणा अगर मैं 12 से करूँगा तो हमारा आगा 216 और 18 में 12 गटांगा तो बचेगा हमारा 6 तो हम यहाँ पर लिख सकते 6 की देंगा 18-12 तो लिखेंगे y square पिलस 6 की देंगे लिखें 18-12y-216 बराबर 0 अब इसकी गुणा करेंगे अंदर तो यहाँ देगा y square पिलस 18y फिलस माइनस माइनस 12 की y से करेंगे तो 12y-216 बराबर 0 अब यह दोद्दों के pair बना लेंगे यहाँ से common लेंगे यहाँ से common बनाया हमारा y 22y को भाग देंगे तो 22y square को भाग देंगे हमारा y पिलस 28y को भाग देंगे तो 18y करेंगे माइनस इसमाज हम comment लेंगे 12 तो यहाँ बसेगा हमारा y minus minus 12 12 12 से 26 भाग देंगे तो यहाँ हमारा 18 बराबर 0 यहाँ पर y plus 18 यहाँ पर भी है y plus 18 यहाँ तो हम यहाँ comment लेंगे y plus 18 तो हमारा बसेगा here y minus 12 बराबर 0 आप हम y का मान निकालना है तो y प्लस 18 बराबर 0 रखेंगे और y माइनस 12 बराबर भी 0 रखेंगे तो यहाँ जागा y प्लस 18 बराबर 0 और y माइनस 12 बराबर 0 तो यहां से y का मान लिका लेंगे तो y बराबर आ जागा इधर पिलस का दले जाएंगे बराबर के तो जागा माइनस के 18 और यहां से y बराबर आ जागा पिलस के बार क्यों कि दलेंगे हम पिलस का हो गया तो माइनस की तो हम छोड़ दें कोई भी वर्ग की बुझा माइनस में नहीं होती श्रियों लिख दोगें छोड़ने पर अब बाई बराबर हम लिए लेंगे 12 तो हमारे छोटे बर्ग की बुझा आगी 12 अब बाई का मान हम मान हम यहां रख देंगे जहां हमने एकस की वेली निकाल देती यहता एकस बराबर 6 पिलस बाई तो हम समीकराण सेकिन भी मान सकते तो लिखेंगे समीकराण सेकिन से तो एकस बराबर 6 पिलस बाई था तो X बरावर आज़ा अच्छा है फिलाज पाई की जगा हम रख देंगे बार तो यहां मारा X का माना आज़िया अठार तो लिखेंगे अतेर तो हमने लिखा अतेर बड़े वर्क की भुजा बरावर अठार मेटर हो गई छोटे वर्क की भुजा 12 cm और यही इसका आपको यह कुशन अच्छे समझ में आगे होंगे अगर आपको कुशन समझ में आए तो वीडियो को लाइक की दिए और शेयर की दिए अगर आप हमारे चैनल को पहली बार देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और साथ में वेल आइकन को भी प्रेस कीजिए ताकि जोगे हम वीडियो अपलोड करें तो सबसे पहले नॉटिपिकेशन आपको मिल जाए आज की वीडियो में इतना ही फिर मिंत है नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट चैप्टर के साथ तब तक के लिए जाएं वद्दे मात्रम